नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। आज मैं आपके लिए March 2020 के सर्वश्रेष्ठ 100 current affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अदनान अल जुर्फी किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए इराक। इराक देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं अदनान अल जुर्फी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना बात हुई है इराक देश की। फ्रेंड्स, इराक जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। इराक की राजधानी है बगदाद और इराक की करेंसी है दिनार। फ्रेंड्स, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने किस सेना में महिलाओं के स्थायी कमीशन दिए जाने की मंजूरी दे दी है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी नौसेना में। नौसेना को हम नेवी भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, पहले पहले क्या होता है, सिर्फ भारतीय थल सेना में ना महिलाओं को स्थायी कमीशन दिए जाने की मंजूरी थी, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को नौसेना में यानी नेवी में भी स्थायी कमीशन दिए दिए जाने की मंजूरी दे दी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है नौसेना की, यानी भारतीय नौसेना या बोल सकते हो इंडियन नेवी की बात हुई है। भारतीय नौसेना की स्थापना जो हुई थी 5 सितंबर 1912 को हुई थी और हर साल भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है 4 दिसंबर को। और भारतीय नौसेना का जो मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में स्थित है। और प्रेजेंट में भारतीय नौसेना के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है एडमिरल करमवीर सिंह। ये नाम आपने याद रखना है, करमवीर सिंह जो हैं ये भारतीय नौसेना के अध्यक्ष हैं प्रेजेंट में। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जितनी भी मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सब अपने आप में क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस के लिए सेफ हैंड चैलेंज किसने शुरू किया है? सही आंसर है option A W H O. W H O ने कोरोना वायरस के लिए सेफ हैंड चैलेंज शुरू किया है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, यहाँ पे दो चीज़ें हैं समझने वाली, एक है कोरोना वायरस, दूसरा है डब्ल्यू एच ओ। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कोरोना वायरस की। फ्रेंड्स, ये जो कोरोना वायरस 2020 में जो फैल रहा है, ठीक है, इसकी शुरुआत हुई थी 2019 में चीन के वुहान शहर से, ठीक है। और 2020 कोरोना वायरस से होने वाली जो बीमारी है, ठीक है, उसको कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है। मतलब फ्रेंड्स, इस कोरोना वायरस को कोविड नाइन्टीन नाम नहीं दिया गया है, इस कोरोना वायरस से जो बीमारी हो रही है इस बीमारी को कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है, ठीक है। इस कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म है, सी ओ का मतलब है कोरोना, वी आई का मतलब है वायरस, डी का मतलब है डिजीजेस, नाइनटीन का मतलब है वायरस। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं इसके बाद। और फ्रेंड, जो वुहान में जो कोरोना वायरस फैला है ना, वुहान में जो कोरोना वायरस फैला है उसे सारस सी ओ वी टू नाम दिया गया है, ये भी आपने याद रखना है। और ये जो कोरोना वायरस है फ्रेंड्स, हमारे जो लंग्स होते हैं यानी जो हमारे फेफड़े होते हैं उसको प्रभावित करता है। अब फ्रेंड्स, हम बात कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ की। इसमें से भी एक दो क्वेश्चन exam में पूछ लिए जाते हैं। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में बोलते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन।
डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जिनेवा शहर में है। जिनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड देश में है। शहर का नाम भी याद रखना है आपको, देश का नाम भी याद रखना है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू एच ओ के प्रेजेंट में अध्यक्ष हुए हैं टेड्रोस एधानोम, ये नाम भी आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। और सेफ हैंड चैलेंज जो है ये डब्ल्यू एच ओ ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जी ट्वेंटी लीडर समिट किस शहर में आयोजित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी, रियाद शहर में। रियाद फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि जो सऊदी अरब देश है, यहाँ पे लिख देता हूँ, सऊदी अरब देश है, इसकी राजधानी है रियाद, ठीक है। तो जी ट्वेंटी लीडर समिट जो है ये रियाद शहर में आयोजित किया जाएगा। अगर पूछा जाए किस देश में आयोजित किया जाएगा तब आपका आंसर होगा सऊदी अरब देश में आयोजित किया जाएगा जी ट्वेंटी लीडर समिट, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है सऊदी अरब की, राजधानी इसकी रियाद है, ठीक है, और इसकी जो करेंसी है वो रियाल है। आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। अगर कभी भी आपसे exam में सऊदी अरब की राजधानी पूछे तो रियाद होगा, अगर पूछा जाए कि इसकी करेंसी क्या है, मतलब मुद्रा क्या है, तो रियाल होगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है जी ट्वेंटी की, जी ट्वेंटी की बात हुई यहाँ पे। जी ट्वेंटी फ्रेंड्स क्या है कि 20 देशों का समूह है, लेकिन आपने याद रखना है कि जी ट्वेंटी में सिर्फ देश कितने हैं, 19 हैं, ठीक है। मतलब ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इसका फुल फॉर्म है, देश इसमें 19 हैं, लेकिन एक जो है वो है यूरोपियन संघ, ठीक है। क्या है? यूरोपियन संघ है, जिसे कि हम फ्रेंड्स हम ई यू भी भी बोलते हैं, ये मतलब कि यूरोपियन यूनियन भी बोलते हैं। कर लेते हैं। कोरोना वायरस से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन हब किसने लॉन्च किया है? आंसर है ऑप्शन ए व्हाट्सएप। व्हाट्सएप ने कोरोना वायरस से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए corona virus information hub launch किया है। इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है व्हाट्सएप की। व्हाट्सएप जो है सोशल नेटवर्किंग साइट है, ठीक है। इसकी जो पेरेंट कंपनी है फेसबुक है, ठीक है, मतलब फेसबुक ने इसको खरीद लिया है, तो जो पेरेंट कंपनी है वो फेसबुक है व्हाट्सएप की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, स्वावलंबन एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा किसने की है? सही आंसर है ऑप्शन डी सिडबी। सिडबी ने स्वावलंबन एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा करी है। इंपॉर्टेंट है ये। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है सिडबी की। सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industrial development bank of India. फिर से बता देता हूँ, small industrial development bank of India इसका फुल फॉर्म है। हिंदी में फुल फॉर्म होता है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स इसका जो हेडक्वार्टर है ना वो आपने याद रखना है लखनऊ में है, ठीक है। ज़्यादातर जो फ्रेंड्स बैंक है ना उनका जो हेडक्वार्टर होता है मुंबई में होता है, ठीक है। और जो पीएनबी बैंक है उसका नई दिल्ली में है, लेकिन जो सिडबी है इसका लखनऊ में है। लखनऊ कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। इसके जो फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं इसका नाम भी इंपॉर्टेंट है, वो है मोहम्मद मुस्तफ़ा। नाम याद रखना है आपने, मोहम्मद मुस्तफ़ा जो है ये अध्यक्ष हैं सिडबी के।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए फिनलैंड। फिनलैंड देश जो है ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में शीर्ष स्थान पर रहा है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन में ना दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। कभी भी अगर आपके पास रिपोर्ट वाला क्वेश्चन आता है या सूचकांक वाला क्वेश्चन आता है या इंडेक्स वाला क्वेश्चन आता है, इसमें हमेशा आपको ये पता होना चाहिए कि नंबर एक पे कौन है, उसके बाद टॉप थ्री देश कौन से हैं, ठीक है, टॉप थ्री देश कौन से हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि भारत की रैंक क्या है इसमें, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसे जारी कौन करता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, जिसे कि हम बोल सकते हैं विश्व खुशी रिपोर्ट या विश्व खुशी सूचकांक, ठीक है, इसे जो फ्रेंड्स जारी करता है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जारी करता है यूएन। यूएन का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन या बोल सकते हो संयुक्त राष्ट्र। यूएन जारी करता है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 को, ठीक है। मैंने आपको बताया फिनलैंड है इस पे नंबर एक पे। नंबर दो पे बात करते हैं डेनमार्क। डेनमार्क देश नंबर दो पे है और स्विट्जरलैंड देश जो है नंबर तीन पे है। मतलब मैंने आपको टॉप थ्री देश भी बता दिए। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे exam में पूछा जाएगा कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में भारत किस स्थान पर है, तो आपका आंसर होगा भारत जो है 144वें स्थान पर है। ये आपने याद रखना है, भारत 144वें स्थान पे है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में। नंबर एक पे फिनलैंड, नंबर दो पे डेनमार्क, नंबर तीन पे स्विट्जरलैंड, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे। और अगर आपसे exam में पूछा जाए कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 को जारी कौन करता है, संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन जारी करता है। जितनी भी आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैं आपको इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट 103 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके 103 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन एक बार फिर से रिवीजन भी करवा दूंगा, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए। लास्ट में मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है कि पहले आप पढ़ लो, फिर आप रिवीजन कर लो, फिर टेस्ट दे दो। तो मैं आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ और मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ कि एक एक क्वेश्चन आपको इस वीडियो के बाद हमेशा के लिए याद होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कोविड 19 के कारण बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए पंजाब। पंजाब राज्य जो है ये कोविड 19 के कारण बिना किसी छूट में छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य बन गया है। फ्रेंड्स अगर आपसे exam में ये पूछा जाए कि लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है, तब आपका आंसर राजस्थान होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कर्फ्यू, मतलब मतलब कि बिना किसी छूट के जो कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य बना है वो पंजाब बना है, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है पंजाब राज्य की। फ्रेंड्स पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, जो कि कांग्रेस पार्टी से हैं। और पंजाब के जो गवर्नर हैं प्रेजेंट में, इनका नाम वीपी सिंह बदनौर है। और पंजाब राज्य के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम रविशंकर झा है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2020 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर है ऑप्शन डी भारत। भारत देश जो है ये बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2020 की मेजबानी करेगा। इसमें एक वर्ड इंपॉर्टेंट आ गया है बिम्स्टेक। आपको बिम्स्टेक के बारे में पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. फिर से बता देता हूँ, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. BIMSTEC की स्थापना हुई थी 6 जून 1997 में। और फ्रेंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, exam में पूछा भी गया था, बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर ढाका में है, ठीक है। ढाका कहाँ पर है? बांग्लादेश में है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और 2020 का जो बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन है वो भारत में आयोजित होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 को जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 को जीता है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आपको बता दिया कि ऑस्ट्रेलिया ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 जीता है। आपको उप विजेता टीम भी पता होनी चाहिए। आपसे exam में पूछ लेंगे कि महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 की उप विजेता टीम कौन सी थी, तो फ्रेंड्स वो थी भारत, जो थी ये उप विजेता टीम थी, ठीक है, ये आपने याद रखना है। विजेता ऑस्ट्रेलिया थी, उप विजेता भारत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, डेनिस शिमगल किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए यूक्रेन देश के। डेनिस शिमगल जो है ये यूक्रेन देश के प्रधानमंत्री बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है यूक्रेन की। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये यूक्रेन है ना, ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है, ठीक है, यूरोप महाद्वीप में स्थित है। यूक्रेन की राजधानी कीव है और यूक्रेन की जो करेंसी है वो हर्वीनिया है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और जो डिनेश शिमगिल है ये नए प्रधानमंत्री बने हैं यूक्रेन देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अशरफ घनी किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए अफगानिस्तान। अफगानिस्तान देश के दूसरी बार राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं अशरफ घनी। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है अफगानिस्तान देश की। अफगानिस्तान जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है और अफगानिस्तान की जो करेंसी यानी मुद्रा है वो अफगान अफगानी है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और अशरफ घनी जो है ये दूसरी बार राष्ट्रपति बने हैं अफगानिस्तान देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए जैक मा। जैक मा जो है फ्रेंड्स चीन देश के हैं, ठीक है, जैक मा चीन देश के हैं और अली बाबा ग्रुप जो है इसके मालिक हैं। अली बाबा ग्रुप जो है इसके मालिक हैं जैक मा और ये चीन देश के हैं और ये एशिया के सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? इंडिया के जो मुकेश अंबानी हैं, जो कि रिलायंस ग्रुप के मालिक हैं, रिलायंस ग्रुप के मालिक है मुकेश अंबानी, इनको रिप्लेस किया है जैक मा ने। अब जैक मा सबसे अमीर आदमी बन गए हैं एशिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस के लिए जागरूक कर, कोरोना वायरस के लिए जागरूक करने के लिए कोवा नामक मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए पंजाब राज्य। पंजाब राज्य की सरकार ने कोरोना वायरस के, के बारे में जागरूक करने के लिए कोवा नामक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा राज्य पोषण अभियान लागू करने में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य जो है भारत का, यह पोषण अभियान लागू करने में शीर्ष स्थान पर रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है आंध्र प्रदेश की। फ्रेंड्स यहाँ पे ना आंध्र प्रदेश राज्य आया है, ठीक है। आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है वो अमरावती है। आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं और आंध्र प्रदेश के जो गवर्नर हैं इनका नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। विश्वभूषण हरिचंदन गवर्नर का नाम है और मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस का नाम है जे के महेश्वरी। ये नाम भी आपने याद रखना है, जे के महेश्वरी मुख्य न्यायाधीश हैं आंध्र प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा क्या बना है? सही आंसर है ऑप्शन सी जॉय बांग्ला। जॉय बांग्ला जो है ये बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा बना है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है बांग्लादेश की। बांग्लादेश जो है हमारा पड़ोसी देश है, ठीक है, और बांग्लादेश जो है ये भारत के साथ सबसे लंबी बाउंड्री बनाता है, मतलब ये भारत का ऐसा पड़ोसी देश है जिसकी बाउंड्री सबसे लंबी है भारत के साथ। बांग्लादेश की जो फ्रेंड्स राजधानी है वो ढाका है। यहाँ की जो फ्रेंड्स करेंसी है वो टका है, ठीक है। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं उन महिला है, उनका नाम है शेख हसीना, ठीक है। और यहाँ के जो फ्रेंड्स राष्ट्रपति हैं उनका नाम है अब्दुल हामिद। अब्दुल हामिद यहाँ के राष्ट्रपति हैं। और एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाता है कि जो गंगा नदी है बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और जॉय बांग्ला जो है बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा बन गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोविड 19 को किसने महामारी घोषित किया है? सही आंसर है option A W H O. W H O जिसका full form world health organisation होता है, विश्व स्वास्थ्य संगठन हिंदी में बोलते हैं, इसने कोविड 19 को महामारी घोषित कर दिया है। और डब्ल्यू एच ओ के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको ऊपर दे चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में अमिताभ बच्चन किस बैंक के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? सही आंसर है option D IDFC first bank. IDFC first bank के नए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त हुए हैं अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन अभिनेता हैं और इन्हीं को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है IDFC first bank. Friends IDB IDFC first bank जो है इसकी स्थापना हुई थी अक्टूबर 2015 में। इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये मुंबई शहर में है। मुंबई कहाँ पर है? महाराष्ट्र राज्य में है, ठीक है। और इसकी जो प्रेजेंट में अध्यक्ष है उनका नाम राजीव लाल है और एमडी एंड सीईओ जो हैं वो हैं वी विद्यानाथन, ठीक है। वी विद्यानाथन जो है एमडी एंड सीईओ हैं। और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का जो टैगलाइन है वो है ऑलवेज you first. बैंकों के फ्रेंड जो टैगलाइन होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एनसीआरबी ने पैंतीसवां स्थापना दिवस कब मनाया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी 11 मार्च। 11 मार्च को एनसीआरबी ने अपना पैंतीसवां स्थापना दिवस के रूप में मनाया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है एनसीआरबी।
फ्रेंड्स यहाँ पे जो एनसीआरबी है, जो मैंने आपको बताया, इसने पैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया ग्यारह मार्च को। इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो। फिर से बताता हूँ, national crime records bureau NCRB का फुल फॉर्म होता है, हिंदी में फुल फॉर्म होता है इसका राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, ठीक है। और इसकी जो स्थापना हुई थी 11 मार्च 1986 को हुई थी। इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है एनसीआरबी का नई दिल्ली में है और प्रेजेंट में एनसीआरबी के अध्यक्ष हैं रामपाल पवार। जितनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि मेरा जो करंट अफेयर का चैनल है Ravi study I Q G K two point zero, ये लॉन्च हो चुका है। ये आप यूट्यूब पे सर्च करना है आपको Ravi study I Q G K two point zero, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह चार बजे डेली वीडियोज़ आती है इस पर और रिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। आप मुझे टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है, ठीक है। सबसे बेस्ट पार्ट फ्रेंड्स, आप आप ये जो क्वेश्चन पढ़ रहे हो आपको इसका पीडीएफ चाहिए होता है, ठीक है। आपको पीडीएफ के लिए कोई पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही सभी क्वेश्चन के आपके नोट्स बनाने के में आपको टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। आपको सिर्फ मेरे वेबसाइट पे आना है W W W dot Ravi study I Q G K dot com. यहाँ पे फ्रेंड्स हर महीने के जितने भी current affairs के क्वेश्चंस होते हैं जो मैं आपको टॉप 50, टॉप 100, टॉप 200 करवाता हूँ, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। वेबसाइट है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपने गूगल पे या फिर अपने किसी भी वेब ब्राउजर में जाके सर्च करना है। यहाँ पे आपको जीके, मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग सबके नोट्स मिल जाएंगे। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है seven eight one four double three double nine double nine, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 2020 में किस टीम ने पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए सौराष्ट्र। सौराष्ट्र की टीम जो है इसने 2020 में पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 15 मार्च को हर साल विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स मैं आपको मार्च महीने के करंट अफेयर से क्वेश्चन करवा रहा हूँ, तो मार्च महीने में जितने भी महत्वपूर्ण दिवस आए हैं एक बार मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। तो फ्रेंड्स 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, 20 मार्च को विश्व प्रसन्नता दिवस के रूप में मनाया जाता है और 20 मार्च को ही विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है, 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है, 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है जिसे कि हम ट्यूबरक्लोसिस डे भी कहते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 18 मार्च को विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस के रूप में मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन और exam में पूछा जाता है कि अर्थ आवर डे कब मनाया जाता है? ये मार्च के आखिरी शनिवार को मनाया जाता है। और मैंने आपको बताया कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया गया। फ्रेंड्स जितनी भी मैंने आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है फ्रेंड्स, मैंने पूरा महीना आपको रिवाइज करवा दिया महत्वपूर्ण दिवस का, सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसे बीसीसीआई के मध्यस्थता के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इसका option A PS Narasimha. PS Narasimha को बीसीसीआई के मध्यस्थता के रूप में नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना मैंने आपको बताया कि जो बीसीसीआई का मध्यस्थता है इसके रूप इस नियुक्त किया गया है पीएस नरसिम्हा को, ठीक है। यहाँ पे वर्ड आ गया है बीसीसीआई, इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो विश्व में क्रिकेट मैचेस होते हैं ना, उसको आईसीसी रेगुलेट करता है, ठीक है। विश्व में फुटबॉल के मैच होते हैं उसे फीफा रेगुलेट करता है। वैसे ही भारत में जो क्रिकेट मैचेस होते हैं, भारत में जो क्रिकेट मैचेस होते हैं उसको बीसीसीआई रेगुलेट करता है। बीसीसीआई के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन अब तक exam में पूछे गए थे ना बीसीसीआई से, सभी मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ बीसीसीआई का फुल फॉर्म होता है board of control for cricket in India, Hindi में बोलते हैं भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बीसीसीआई की स्थापना है और 1928 में हुई थी। बीसीसीआई के प्रेजेंट में जो अध्यक्ष हैं वो सौरव गांगुली हैं। बीसीसीआई के जो सीईओ हैं इनका नाम राहुल जौहरी है। बीसीसीआई के जो उपाध्यक्ष हैं इनका नाम महिम वर्मा है और बीसीसीआई के जो सचिव हैं इनका नाम जय शाह है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। जितनी भी मैंने आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी है फ्रेंड्स, सब अपने आप में क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 16 March को हर साल राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए नाना शंकर सेठ। नाना शंकर सेठ के नाम पर रखा जाएगा मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नया नाम, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदल दिया जाएगा और ये नाम रखा जाएगा नाना शंकर सेठ के नाम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसे आरबीआई केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में नामित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए देवाशीष पांडा। देवाशीष पांडा जो है इनको आरबीआई केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। यहाँ पे ना वर्ड आया है आरबीआई, ठीक है। भारत में जितने भी बैंक्स होते हैं उनको आरबीआई रेगुलेट करता है। आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India, Hindi में बोलते हैं भारतीय रिजर्व बैंक। आरबीआई की फ्रेंड जो स्थापना हुई थी ना, ये आपने याद रखना है, 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। आरबीआई का हेडक्वार्टर आपसे पूछा जाता है मुंबई शहर में है। मुंबई कहाँ पर है? महाराष्ट्र राज्य की राजधानी है या बोलो महाराष्ट्र में है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आरबीआई के प्रेजेंट में गवर्नर। आरबीआई के जो प्रेजेंट में गवर्नर है इनका नाम है शक्तिकांत दास। क्या नाम है इनका? शक्तिकांत दास, ये नाम भी आपने याद रखना है। और आरबीआई केंद्रीय बोर्ड के में निदेशक के रूप में देवाशीष पांडा को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हृदयेश कुमार को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर पहले राज्य था, लेकिन अनुच्छेद 370 यहाँ से खत्म किया गया और जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश में बांट दिया गया। एक केंद्र शासित प्रदेश बना है जम्मू कश्मीर, दूसरा बना है लद्दाख, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और हृदयेश कुमार को जम्मू कश्मीर का नया मुख्य निर्वाचन अधिकारी बनाया गया है। जम्मू कश्मीर के जो नए उपराज्यपाल बने हैं उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, ये भी आपने याद रखना है। पहले हमारे देश में फ्रेंड्स उनतीस राज्य हुआ करते थे, सात केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन आज की डेट में एक राज्य कम हो गया, कौन सा? जम्मू कश्मीर, तो अट्ठाईस राज्य हो गए। दो केंद्र शासित प्रदेश बने जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तो नौ हो गए, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स दमन एंड दीव जो है उसको मर्ज कर दिया गया, तो अब जो है प्रेजेंट में हमारे देश में आठ केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं और अट्ठाईस राज्य हो गए हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रेटिंग एजेंसी एस एंड पी ने 2020 में भारत की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 5.2 परसेंट। रेटिंग एजेंसी है एस एंड पी, इसने 2020 में भारत की जो विकास दर है उसे 5.2 प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। गूगल क्लाउड इंडिया का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए करण बाजवा। करण बाजवा जो है इनको गूगल क्लाउड इंडिया का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे ना गूगल की बात हुई है, गूगल जो है अमेरिका की कंपनी है, ठीक है। आपसे exam में पूछा जा सकता है कि जो गूगल है इसके प्रेजेंट में जो सीईओ है उनका नाम क्या है, तो आपका आंसर होगा सुंदर पिचाई, ठीक है। सुंदर पिचाई जो है सीईओ हैं गूगल कंपनी के, और जो गूगल कंपनी के संस्थापक हैं उनका नाम लैरी पेज है और सर्गेई ब्रिन है, ये भी नाम आपने याद रखना है। सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई, जो कि भारतीय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बजाज ऑटो का नया एमडी एंड सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी राजीव बजाज। राजीव बजाज को बजाज ऑटो का नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, युगांडा में भारत का अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है option D A Ajay Kumar. A Ajay Kumar को युगांडा में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना युगांडा देश आया है। युगांडा जो है फ्रेंड्स अफ्रीका महाद्वीप में है। युगांडा की जो राजधानी है कंपाला है और युगांडा की जो करेंसी है वो शिलिंग है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के रूप में मनाया गया, या बोल सकते हो वर्ल्ड फॉरेस्ट डे मनाया गया है 21 मार्च को। सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी सत्यरूप सिद्धांत। सत्यरूप सिद्धांत जो है ये सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, औरंगाबाद हवाई अड्डा का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी छत्रपति संभाजी महाराज। छत्रपति संभाजी महाराज के नाम पर रखा गया है औरंगाबाद हवाई अड्डा का नाम बदलकर। फ्रेंड्स ये जितने भी बदले हुए नाम वाले क्वेश्चन होते हैं ना, exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा राज्य पोषण अभियान के प्रतियोगिता की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य जो है भारत का, यह पोषण अभियान के प्रतियोगिता की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके exam के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है तमिलनाडु राज्य की। फ्रेंड्स यहाँ पे जो तमिलनाडु है इसकी राजधानी चेन्नई है, ठीक है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं के पलानी स्वामी हैं। यहाँ के गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और यहाँ के जो उच्च न्यायालय हैं के मुख्य न्यायाधीश हैं अमरेश्वर प्रताप शाही हैं, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, गूगल ने किस शहर में क्लाउड नेटवर्क सुविधा बनाने की घोषणा करी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी नई दिल्ली। नई दिल्ली शहर में गूगल ने गूगल ने क्लाउड नेटवर्क सुविधा बनाने की घोषणा करी है। फ्रेंड्स ऊपर मैं आपको गूगल के बारे में बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा राज्य सोलर रूफ टॉप स्थापित करने में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन ए गुजरात राज्य जो है भारत का, यह सोलर रूफ टॉप स्थापित करने में शीर्ष स्थान पर रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो बात हुई है ना सोलर रूफ टॉप की, ठीक है, सोलर रूफ टॉप की जो बात हुई, इसका मतलब फ्रेंड्स ये है कि जो छतों पे जो सोलर पैनल लगाए जाते हैं, जिसे कि हम मतलब इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने के लिए यूज़ करते हैं, मतलब सन एनर्जी को यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, उसमें टॉप पे रहा है गुजरात। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है गुजरात राज्य की। गुजरात की राजधानी फ्रेंड्स गांधीनगर है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम विजय रूपानी है, मुख्यमंत्री का नाम विजय रूपानी है। और यहाँ के जो फ्रेंड्स गवर्नर हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत, ठीक है, ये नाम भी याद रखना है। गुजरात के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है विक्रम नाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए नुपुर कुलश्रेष्ठ। नुपुर कुलश्रेष्ठ जो है ये इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी नियुक्त हुई है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है इंडियन कोस्ट गार्ड की, ठीक है, जैसे कि हम हिंदी में भारतीय तटरक्षक बल भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स इंडी, इंडियन कोस्ट गार्ड जो है, जिसे कि हम भारतीय तटरक्षक बल बोलते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 18 अगस्त 1978 को। और भारत में हर साल इंडियन कोस्ट गार्ड डे या बोल सकते हो भारतीय तटरक्षक बल दिवस मनाया जाता है 1 फरवरी को। और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रेजेंट में कृष्ण प्रेजेंट में जो इंडियन कोस्ट गार्ड है यानी भारतीय तटरक्षक बल है, इसके अध्यक्ष नाम है कृष्ण स्वामी नटराजन, ये नाम आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, BBC Indian sports women of the year award 2019 किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है इसका option B PV Sindhu. PV Sindhu जो है इन्होंने BBC Indian sports women of the year award 2019 जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस यूनिवर्सिटी ने अपना रेडियो स्टेशन रेडियो खांची शुरू किया है? सही आंसर इसका option A Ranchi university. Ranchi university जो है इसने अपना रेडियो स्टेशन रेडियो खांची शुरू किया है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 12 मार्च को वर्ल्ड किडनी डे के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स के बाद जो मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य की सरकार ने निकाय चुनावों में निगरानी के लिए निगाह ऐप को लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश राज्य की जो सरकार है इसने निकाय चुनावों में निगरानी के लिए निगाह ऐप को लॉन्च किया है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, गूगल पर सबसे अधिक सर्च किए जाने वाली महिला कौन बनी है? सही आंसर है इसका option D Taylor Swift. Taylor Swift जो है ये गूगल पर सबसे अधिक सर्च किए जाने वाली महिला बनी है। और फ्रेंड्स ये जो टेलर स्विफ्ट हैं ये अमेरिका की हैं और अमेरिका की गायिका हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, महिला उद्यमिता को प्रोत्साहित करने के लिए प्रगति पहल किसने शुरू किया है? सही आंसर है option A Facebook. Social networking site है फेसबुक, इसने महिला उद्यमिता यानी कि वुमेन्स एंटरप्रेन्योर को प्रोत्साहित करने के लिए प्रगति पहल को शुरू किया। आपको नाम याद रखना है, प्रगति पहल किसने शुरू किया है? फेसबुक ने, महिला उद्यमिता को प्रोत्साहित करने के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है फेसबुक की, ठीक है। फेसबुक मैंने आपको बताया कि सोशल नेटवर्किंग साइट है। आपसे ना exam में पूछा जाता है कि जो फेसबुक है इसके संस्थापक कौन है, तो फ्रेंड्स मार्क जुकरबर्ग जो हैं ये फेसबुक के संस्थापक हैं, ठीक है। और सीईओ भी मार्क जुकरबर्ग ही हैं। और इसका जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है यूएसए में है। यूएसए में जो कैलिफोर्निया है, कैलिफोर्निया जगह है, यहाँ पर फेसबुक का हेडक्वार्टर है। ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट कोसियुस्को पर चढ़ने वाली भारतीय चढ़ने वाली भारतीय महिला कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भावना डेहरिया। भावना डेहरिया जो है ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट कोसियुस्को पर चढ़ने वाली भारतीय महिला बनी है, ठीक है। और फ्रेंड्स ये जो ऑस्ट्रेलिया है इसकी जो राजधानी है कैनबरा है और यहाँ की जो करेंसी है वो ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है। किस देश की सरकार ने हैंड सैनिटाइजर और मास्क को आवश्यक वस्तु घोषित कर दिया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत। भारत देश ने हैंड सैनिटाइजर और मास्क को आवश्यक वस्तु घोषित कर दिया है। फ्रेंड देखो जो कोरोना वायरस के कारण जो हैंड सैनिटाइज़र हैं और जो मास्क है इनमें काफ़ी, इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ गई थी, ठीक है। तो जो दुकानदार थे वो क्या कर रहे थे, जमाखोरी कर रहे थे, मतलब काला बाजारी कर रहे थे और बाद में उसको मतलब डबल रेट में बेच रहे थे। तो सरकार ने क्या किया, इसे मतलब आवश्यक वस्तु घोषित कर दिया। इस वजह से अभी जो हैंड सैनिटाइज़र है और ये जो मास्क है इस पर जो मतलब ब्लैक मार्केटिंग है वो नहीं हो पाएगी, ठीक है, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। 2020 में किसे युगांडा के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए राजेश चपलोत। राजेश चपलोत को 2020 में युगांडा का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है उससे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे नामांकित किया गया है? सही आंसर इसका option A Greta Thunberg. Greta Thunberg जो है इनको नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए नामांकित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके लिए। फ्रेंड देखो 2019 में जो नोबेल शांति पुरस्कार मिला था वो मिला था इथोपिया के जो प्रधानमंत्री थे अबी अहमद अली। इथोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद अली, उनको 2019 में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। और 2020 में जो नामांकित हुई हैं वो हुई हैं ग्रेटा थुनबर्ग, जो कि फ्रेंड स्वीडन देश की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने सार्वजनिक स्थानों स्थानों पर थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी गुजरात राज्य की जो सरकार है इसने सार्वजनिक स्थानों पर थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है। गुजरात के बारे में फ्रेंड्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फ्रेंड्स इसके बाद जो आपको रिवीजन करवा रहा हूँ वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में आपको याद होने वाले हैं। पीडीएफ के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो या मेरे वेबसाइट पे आ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। किस पत्रकार को चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, आरफा खानम शेरवानी और रोहिणी मोहन, इनको चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हाल ही में किसकी biography an extra life launch किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए मनोहर पर्रिकर। मनोहर पर्रिकर की बायोग्राफी है एन एक्स्ट्रा लाइफ, इसे लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। गोपाल रेड्डी किस राज्य के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं गोपाल रेड्डी। फ्रेंड्स यहाँ पे ना मध्य प्रदेश की बात हुई है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, ठीक है। और यहाँ के जो फ्रेंड्स मुख्यमंत्री हैं पहले थे कमलनाथ, ठीक है, लेकिन अब बन गए हैं फिर से शिवराज सिंह, शिवराज सिंह चौहान, ठीक है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं लालजी टंडन हैं, ये भी आपने याद रखना है। और यहाँ के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है अजय कुमार मित्तल, अजय कुमार मित्तल। मैंने आपको बताया फ्रेंड्स मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। आपसे कोई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी जिसमें काफ़ी हज़ार लोग, लाखों लोग मारे गए थे, उसमें किस गैस का रिसाव हुआ था? तो आपका आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनेट, मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण करने के लिए भूमि राशि पोर्टल किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी सड़क परिवहन एवं एवं राजमार्ग मंत्रालय ने पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण करने के लिए भूमि राशि पोर्टल को लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स प्रेजेंट में जो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं हमारे देश के वो नितिन गडकरी हैं, नितिन जयराम गडकरी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्यसभा सदस्य बनने वाले पूर्व मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए रंजन गोगोई। रंजन गोगोई जो है इनको मतलब ये रंजन गोगोई जो है राज्यसभा सदस्य बनने वाले पहले पूर्व मुख्य न्यायाधीश बने हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके exam के लिए। फिर रंजन गोगोई जो थे हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। अब इनके बाद जो बने हैं मुख्य न्यायाधीश वो बने हैं शरद अरविंद बोबड़े, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। फिच रेटिंग्स ने 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 5.1 परसेंट अनुमान लगाया है फिच रेटिंग्स ने 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर। जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, हिंदी में बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। फिर ये जीडीपी वाले जो क्वेश्चंस है ना exam में अक्सर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत सरकार ने 200 ml हैंड सैनिटाइजर की कीमत कितने रुपए तय की है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी सौ रुपये। भारत सरकार ने 200 ml का जो हैंड सैनिटाइजर है इसकी कीमत सौ रुपये फिक्स कर दी है। मैंने आपको ऊपर ही बताया था फ्रेंड, जो मास्क है, जो हैंड सैनिटाइजर है, इसे आवश्यक वस्तु घोषित किया है हमारे देश की सरकार ने। क्यों किया था? क्योंकि इसकी पीछे मतलब इसकी ब्लैक मार्केटिंग ना हो सके, क्योंकि इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है कोरोना वायरस के कारण। तो फ्रेंड्स इसकी जो इसका जो रेट है ना वो भी अब गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया है, सौ रुपये फिक्स, सौ रुपये कर दिया है फिक्स दो सौ एम एल हैंड सैनिटाइजर का, ताकि फ्रेंड इसमें भी लोग जो दुकानदार हैं या जो बाकी मेडिकल स्टोर वाले हैं वो डबल रेट या ट्रिपल रेट ना ले सकें। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस के रूप में मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस खिलाड़ी ने Times of India sports award 2019 में cricketer of the year award जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी रोहित शर्मा। रोहित शर्मा भारतीय क्रिकेट टीम के उप कप्तान हैं। इन्होंने Times of India sports award 2019 में cricketer of the year award जीता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी कोलकाता शहर। पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। यहाँ पर नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को आयोजित किया गया है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सम्मेलन वाले क्वेश्चन फ्रेंड्स exam में पूछे जाते हैं। किस कंपनी ने हैदराबाद मेट्रो के साथ क्यूआर आधारित टिकटों के लिए समझौता किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए पेटीएम। पेटीएम ने हैदराबाद मेट्रो के साथ क्यूआर आधारित टिकटों के लिए समझौता किया है। फिर देखो पहले क्या होता था, मेट्रो स्टेशन पे टिकट लेने टिकट लेना पड़ता था, ठीक है, टिकट में काफ़ी लंबी लाइन लगती थी। उसके बाद फिर सिस्टम आया मेट्रो कार्ड, ठीक है, मेट्रो कार्ड में भी अगर आपने पैसे डलवाने हैं तो भी आपको लंबी लाइन में खड़ा होना पड़ेगा।
अब इसे रिप्लेस कर दिया इन दोनों को पेटीएम ने। पेटीएम में क्या है फ्रेंड्स, आप ऑनलाइन मतलब क्यूआर कोड स्कैन करके टिकट खरीद सकते हो, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी पहल है पेटीएम की तरफ से और इसे इसके साथ जो साझेदारी करी है वो हैदराबाद मेट्रो ने करी है, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है पेटीएम की। पेटीएम जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी अगस्त 2010 में, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेटीएम का हेडक्वार्टर। पेटीएम का जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है वो नोएडा में है। नोएडा कहाँ पे है? यूपी में है। पेटीएम के संस्थापक हैं विजय शेखर शर्मा। पेटीएम के संस्थापक विजय शेखर शर्मा हैं और सीईओ भी विजय शेखर शर्मा ही हैं। इसकी जो फ्रेंड्स पेरेंट कंपनी है वो अलीबाबा ग्रुप है। अलीबाबा ग्रुप है, 42% का शेयर होल्ड करती है ये। 197 भी है इसकी पेरेंट कंपनी जो कि 38% शेयर होल्ड करती है। एक है सॉफ्ट बैंक जो कि 20% का शेयर होल्ड करती है पेटीएम में। आपसे exam में पूछा जा सकता है कि जो पेटीएम कंपनी है काफ़ी फेमस कंपनी है इंडिया की, इसमें अलीबाबा का शेयर कितना है, 197 कंपनी का शेयर कितना है और सॉफ्ट बैंक का शेयर कितना है। मैंने यहाँ पे बता दिया आपको, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए MIT। MIT जो यूनिवर्सिटी है ये क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बैंक खातों में महिलाओं का जो स्वामित्व है वो बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी 77%। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बैंक खातों में महिलाओं का जो स्वामित्व है वो बढ़कर 77% हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय तटरक्षक अभ्यास सारस 2020 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी गोवा राज्य। गोवा राज्य जो है भारत का, यहाँ पर भारतीय तटरक्षक अभ्यास सारस 2020 आयोजित किया गया है। भारतीय तटरक्षक को हम इंडियन कोस्ट गार्ड भी बोलते हैं और इसके बारे में आपको मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे बात हुई है फ्रेंड्स गोवा की, ठीक है। गोवा की जो राजधानी है वो पणजी है। गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम प्रमोद सावंत है, ठीक है। प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हैं। गोवा के गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक, ये भी आपने याद रखना है। फिर देखो जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवा चुका हूँ ना, उसमें आप ये देख सकते हो कि भारत के जितने भी राज्य थे, काफ़ी ज़्यादा देश थे, संगठन थे, मैंने आपको उनके बारे में सब कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो कहाँ पे है फ्रेंड्स? टोक्यो जापान की राजधानी है और जापान का जो होन्शू द्वीप है ना, जो सबसे बड़ा द्वीप है जापान का, यहीं पर स्थित है टोक्यो। ये क्वेश्चन exam में पूछ लेते हैं कि टोक्यो जापान ये किस द्वीप पे है? होन्शू द्वीप पे है, जो, जो, जो कि जापान का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय मुक्केबाजी कौन बनी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए पूजा रानी, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे बनेगा कि फ्रेंड्स ये जो टोक्यो ओलंपिक है 2020 में होना था, लेकिन इसे एक साल के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है, अब ये 2021 में होगा। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। महिलाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन हेल्पलाइन नंबर zero one one two six five six five two eight five का शुभारंभ किसने किया है? सही आंसर है डॉक्टर हर्षवर्धन। हमारे देश के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन हेल्पलाइन नंबर zero one one two six five six five two eight five का शुभारंभ किया है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बात करते हैं, मैंने आपको ऊपर बता चुका हूँ, ये हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। अब मैंने आपके लिए फ्रेंड्स ये नंबर लिखा है, ये नंबर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसे ना पूरे ऑल इंडिया के लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो ये नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा देश फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए फिनलैंड। फिनलैंड देश जो है ये फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट में शीर्ष स्थान पर रहा है। ऊपरी मैं आपको बता चुका हूँ कि कोई भी क्वेश्चन जो रिपोर्ट वाला हो, सूचकांक वाला हो, इंडेक्स वाला हो, उसमें आपको टॉप तीन देश पता होने चाहिए, जारी कौन करता है ये पता होना चाहिए, भारत का स्थान क्या है ये पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसे जो जारी करता है ना फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट को, ये अमेरिका की रेटिंग रेटिंग कंपनी है फ्रीडम हाउस, फ्रीडम हाउस ने ये जारी किया है, ठीक है। इसके बाद जो फ्रेंड्स टॉप तीन देश हैं, फिनलैंड तो मैंने आपको बता दिया नंबर एक पे है, नॉर्वे है इस पे नंबर दो पे, स्वीडन है नंबर तीन पे, मतलब टॉप तीन देश तो ये हो गए, ठीक है। अब एक क्वेश्चन बनता है, exam में पूछा जाएगा कि भारत जो है फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट में किस स्थान पर है? भारत ना 83 स्थान पे है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जितनी भी मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन ने किसे दुनिया में सर्वकालिक सबसे महान नेता चुना है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए महाराजा रंजीत सिंह को बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन ने दुनिया में सर्वकालिक सबसे महान नेता चुना है। इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में फगली उत्सव मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश राज्य में फगली उत्सव मनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन ए पाकिस्तान। पाकिस्तान देश जो है ये हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में शीर्ष स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य की सरकार ने स्वयं सहायता समूह के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी ओडिशा। उड़ीसा राज्य की सरकार ने स्वयं सहायता समूह के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सातवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? सही आंसर है option A V Praveen Rao. V Praveen Rao को सातवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार के लिए चुना गया है। और फ्रेंड्स ये जो एम एस स्वामीनाथन है ये जो भारत में हरित क्रांति के जनक है उन, उनको माना जाता है एम एस स्वामीनाथन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फ़ोन पे ने यूपीआई लेन देन की सुविधा के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? सही आंसर है option D ICICI bank. PhonePe ने यूपीआई लेन देन की सुविधा के लिए आईसीआईसीआई बैंक के साथ साझेदारी की है। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है यूपीआई, फुल फॉर्म होता है इसका यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और फ्रेंड्स, ये जो आईसीआईसीआई बैंक है ना, इसकी जो स्थापना हुई थी वो 5 जनवरी 1994 को हुई थी, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और इसके जो फ्रेंड्स अध्यक्ष है ना, उनका नाम है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। अध्यक्ष का नाम है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी और एमडी एंड सीईओ हैं संदीप बख्शी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई शहर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। महिलाओं के लिए कौशल विकास के लिए, महिलाओं के कौशल विकास के लिए डिजी पाइवट कार्यक्रम किसने शुरू किया है? सही आंसर है इसका option A Google India. Google India ने महिलाओं के विकास के लिए डिजी पाइवट कार्यक्रम कार्यक्रम को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। डब्ल्यू ई एफ की यंग ग्लोबल लीडर्स की सूची में किसे शामिल किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, गौरव गुप्ता और बायजूस रविंद्रन। गौरव गुप्ता और बायजूस रविंद्रन को डब्ल्यू ई एफ की यंग ग्लोबल लीडर्स की सूची में शामिल किया गया है। डब्ल्यू ई एफ का फुल फॉर्म होता है world economic forum. Next question है हमारा, किस राज्य की सरकार ने सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर आरोग्य मित्र की नियुक्ति की घोषणा करी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर आरोग्य मित्र की नियुक्ति की घोषणा करी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना उत्तर प्रदेश आया है। उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है ना वो लखनऊ है। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ की जो गवर्नर है उनका नाम आनंदीबेन पटेल है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसे world golf hall of fame में शामिल किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए टाइगर वुड्स को world golf hall of fame में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने उत्तरायण योजना के तहत 33 स्टेडियमों के निर्माण की घोषणा करी है? सही आंसर है ऑप्शन डी असम। असम राज्य की सरकार ने उत्तरायण योजना के तहत 33 स्टेडियमों के निर्माण की घोषणा करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। डाक विभाग ने कहाँ एक मुफ्त डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी कोलकाता। कोलकाता की डाक विभाग ने मुफ्त डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Bharat global animal protection index में कौन कौन से स्थान पर है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए दूसरे स्थान पर है। Bharat global animal protection index, ठीक है फ्रेंड्स, सूचकांक वाला क्वेश्चन आ गया।
इसमें दूसरे स्थान पर है। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ पे आपको बताया है कि ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स में भारत दूसरे स्थान पे रहा है, ठीक है। और इसमें ना फ्रेंड्स ग्रेडिंग ग्रेडिंग दी जाती है। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स में भारत को कौन सा ग्रेड मिला है, भारत को सी ग्रेड मिला है, ठीक है। और इसमें जो फ्रेंड्स ग्रेड दिया जाता है वो ए से लेके जी तक दिया जाता है। ए सबसे बेस्ट होगा, जी सबसे वर्स्ट होगा, मतलब सबसे बेकार होगा। भारत को सी ग्रेड मिला है, ठीक है। और वैसे अगर रैंक की बात करें, भारत दूसरे रैंक पर रहा है। आपको अब ये पता होना चाहिए कि ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स को जारी कौन करता है, ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन ही जारी करता है, ठीक है, इसको। और इसका जो हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स लंदन में है। लंदन कहाँ पर है आप सभी को पता है, यूनाइटेड किंगडम में है, ठीक है, आप बोल सकते हो इंग्लैंड में है। और इसके जो फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं उनका नाम है पॉल बाल्डविन। नाम याद रखना है आपको, पॉल बाल्डविन जो हैं ये अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दुनिया में सबसे ज़्यादा नुकसान झेलने वाले अरबपतियों में कौन शीर्ष पर स्थान पर हैं? सही आंसर है इसका option A Bernard Arnault. Bernard Arnault जो है ये दुनिया में सब। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का पहला जीवित पाक कला संग्रहालय को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है, ये किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन ए मणिपाल। मणिपाल शहर में स्थित है, ठीक है, मणिपाल शहर में स्थित है। और अगर राज्य की बात करें और फ्रेंड्स ये कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए किस राज्य में है, कर्नाटक में है, और शहर कौन सा है, मणिपाल शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, KPMG के 2020 वैश्विक प्रौद्योगिकी उद्योग नवाचार सर्वेक्षण में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन सी सिंगापुर। सिंगापुर जो है ये KPMG के 2020 वैश्विक प्रौद्योगिकी उद्योग नवाचार सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश में दुनिया की इकलौती सफेद महिला जिराफ की मृत्यु हुई है? सही आंसर है ऑप्शन ए केनिया। केनिया देश जो है यहाँ पर दुनिया की इकलौती सफेद महिला जिराफ की मृत्यु हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ऑब्जर्वर ऐप लॉन्च करने की घोषणा किसने करी है? सही आंसर है ऑप्शन ए चुनाव आयोग। चुनाव आयोग जो है इसने ऑब्जर्वर ऐप लॉन्च करने की घोषणा करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है पद्मनाभन गोपाल गोपालन। पद्मनाभन गोपालन ने एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? सही आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटक। कर्नाटक राज्य ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में पारंपरिक फूल देही त्यौहार मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य में पारंपरिक फूल देही त्यौहार मनाया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे उत्तराखंड आया है, राजधानी इसकी देहरादून है, मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य, और यहाँ के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं रमेश रंगनाथन, ठीक है, रमेश रंगनाथन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला पहला देश कौन सा बना है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी फिलीपींस देश जो है ये सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला पहला देश बन गया। या बोल सकते हो जितने भी शेयर मार्केट्स हैं उसको निलंबित करने वाला पहला देश बना है फिलीपींस। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना फिलीपींस आया है, राजधानी इसकी मनीला है और यहाँ की जो करेंसी है वो पैसो है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य में रोपैक्स यात्री नौका लॉन्च किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए महाराष्ट्र राज्य में रोपैक्स यात्री नौका को लॉन्च किया गया है। किस ई कॉमर्स कंपनी ने लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एगोन के साथ साझेदारी करी है? सही आंसर है ऑप्शन ए फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट ने e commerce company life insurance company Aegon के साथ साझेदारी करी है। फ्लिपकार्ट जो है भारत की ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। National company law appellate tribunal के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए बंशीलाल भट्ट। बंशीलाल भट्ट जो हैं ये national national company law appellate tribunal के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय मुनाफाकारी मुनाफाखोरी प्राधिकरण के लिए किस कंपनी पर 75 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए पतंजलि कंपनी पर राष्ट्रीय मुनाफारी मुनाफ, मुनाफाखोरी प्राधिकरण ने 75 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। नेक्स्ट हमारा आयुध निर्माण दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 18 मार्च को आयुध निर्माण दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान जो है ये राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सातवां वर्ल्ड सिटीज समिट का आयोजन किस शहर में हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन बी सिंगापुर में सातवां वर्ल्ड सिटीज समिट का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 20 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आरबीआई ने अर्थव्यवस्था में स्थिरता बनाए रखने के लिए कितने करोड़ रुपए का निवेश किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी तीस हजार करोड़ रुपए का निवेश किया है आरबीआई ने अर्थव्यवस्था में स्थिरता बनाए रखने के लिए। आप सभी को पता है कि कोरोना वायरस के कारण जितने भी मार्केट्स बंद हैं, बाजार बंद हैं, बिजनेसेस बंद हैं, इसलिए हमारे अर्थव्यवस्था पे काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा है और इसलिए आरबीआई ने ये घोषणा करी है। विश्व जल दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
एच I L India ने किस बैंक के साथ मिलकर ग्राहक भुगतान पोर्टल लॉन्च किया है? सही आंसर है option D, Union Bank of India ने H I L India H I L India ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिलकर ग्राहक भुगतान पोर्टल लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने पुलिस स्टेशन आगंतुक सर्वेक्षण प्रणाली शुरू किया है? आंसर है ऑप्शन बी, हिमाचल प्रदेश राज्य की सरकार ने पुलिस स्टेशन आगंतुक सर्वेक्षण प्रणाली को शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा बन गया है? आंसर है ऑप्शन ए, भारत जो है ये अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस बैंक ने कोविड 19 इमरजेंसी क्रेडिट लाइन शुरू की है? आंसर है ऑप्शन बी, एसबीआई। एसबीआई ने कोविड 19 इमरजेंसी क्रेडिट लाइन को शुरू किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना एसबीआई आया है। एसबीआई का फुल फॉर्म होता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और हिंदी में बोलते हैं भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है। और आपसे ना exam में पूछा जाता है कि एसबीआई का पुराना नाम क्या है? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है एसबीआई का पुराना नाम है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई शहर में है। इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को और अध्यक्ष कौन है इसके? रजनीश कुमार, ठीक है, रजनीश कुमार अध्यक्ष हैं। और इस, इस बैंक का जो टैगलाइन है वो है the banker to every Indian, the banker to every Indian जो है ये एसबीआई का टैगलाइन है। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का। इसके बाद मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का रिवीजन रखा है जो कि इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है। इससे आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में भी आ जाएंगे हमेशा के लिए और याद भी हो जाएंगे। और लास्ट में मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है, ठीक है। और ये जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ या मेरे वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हो बाद में, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। किसके द्वारा लिखी पुस्तक Messiah Modi a great tale of expectation का विमोचन किया गया है? आंसर है option D, Tavleen Singh. Friends मैंने आपको ये 103 क्वेश्चन करवाए। अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है, इस सभी क्वेश्चन मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए हमेशा के लिए, ठीक है। जो भी मैंने आपको पढ़ाया मैं आपको ऊपरी बता चुका हूँ, मेरे वेबसाइट पर जाके आप पढ़ सकते हो। कोई भी आपको पीडीएफ पे पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अब, ना ही फ्रेंड्स आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत टाइम वेस्ट होता है, तो आप मेरे वेबसाइट पर आके जितनी मर्जी बार आके पढ़ सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है seven eight one four three three double nine double nine, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। नया current अफेयर चैनल है Ravi study I Q G K two point zero, इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का current अफेयर पढ़ाया जाता है, डेली वीडियो आती है सुबह 4 बजे और डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे आप मुझसे जुड़ सकते हो Ravi study I Q G के नाम से। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से।
फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अदनान अल जुर्फी किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है इराक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुप्रीम कोर्ट ने किस सेना में महिलाओं को स्थायी कमीशन दिए जाने की मंजूरी दी है? आंसर है नौसेना। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस के लिए सेफ हैंड चैलेंज किसने शुरू किया है? आंसर है डब्ल्यू एच ओ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जी ट्वेंटी लीडर समिट किस शहर में आयोजित किया जाएगा? आंसर है इसका रियाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन हब किसने लॉन्च किया है? आंसर है व्हाट्सएप ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वावलंबन एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा किसने करी है? आंसर है सिडबी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है फिनलैंड। कोविड 19 के कारण बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? आंसर है पंजाब। बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2020 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 जीता है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। डेनिस शिमग, डेनिस शिमगल किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? आंसर है यूक्रेन के। अशरफ घनी किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं? आंसर है अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बने हैं? आंसर है जैक मा। कोरोना वायरस के लिए जागरूकता जागरूक करने के लिए कोवा नामक मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है पंजाब ने। कौन सा राज्य पोषण अभियान लागू करने वाला शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर इसका आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बांग्लादेश का नया राष्ट्रीय नारा क्या बना है? आंसर है जॉय, जॉय बंगला। कोविड 19 को किसने महामारी घोषित किया है? आंसर है डब्ल्यू एच ओ ने। हाल ही में अमिताभ बच्चन किस बैंक के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? आंसर है I D F C first bank. N C R B ने 35वां स्थापना दिवस कब मनाया है? आंसर है 11 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 में किस टीम ने पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है? आंसर है सौराष्ट्र। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 15 मार्च को। किस बी, किसे बीसीसीआई के मध्यस्थ के रूप में नियुक्त किया गया है? आंसर है पीएस नरसिम्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 16 मार्च को। मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? आंसर है नाना शंकर सेठ। किसे आरबीआई केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में नामित किया गया है? आंसर है देवाशीष पांडा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हृदयेश कुमार को किस राज्य का नया मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया गया है? आंसर है Jammu Kashmir. Rating agency S and P ने 2020 में भारत की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर है 5.2%।
गूगल क्लाउड इंडिया का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है करण बाजवा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बजाज ऑटो का नया एमडी एंड सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है राजीव बजाज। युगांडा में भारत का अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है ए अजय कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 21 मार्च को। सात सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? आंसर है सत्यरूप सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, औरंगाबाद हवाई अड्डा का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? आंसर है छत्रपति संभाजी महाराज। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा राज्य पोषण अभियान के प्रतियोगिता की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है तमिलनाडु। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है, कंटेंट पसंद आ रहा है, फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। और जितने भी क्वेश्चंस हैं आप मेरे वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com. Google पे या किसी भी ब्राउजर में आपको सर्च करना है Ravi study I Q G K dot com, ठीक है। साथ साथ लिखना है आपने ये बिल्कुल, और आपको अब कोई भी पीडीएफ पे पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। बिल्कुल फ्री में आप हमारे वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हो। गूगल ने किस शहर में क्लाउड नेटवर्क सुविधा सुविधा बनाने की घोषणा करी है? आंसर है नई दिल्ली। कौन सा राज्य सोलर रूफ टॉप स्थापित करने में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? आंसर है Nupur Kulshreshtha. Next question, BBC Indian sports women of the year award 2019 किसने जीता है? आंसर है पीवी सिंधु ने। किस यूनिवर्सिटी ने अपना रेडियो स्टेशन रेडियो खांची शुरू किया है? आंसर है Ranchi university. World kidney day कब मनाया गया है? आंसर है 12 मार्च को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने निकाय चुनावों में निगरानी के लिए निगाह ऐप को लॉन्च किया है? आंसर है आंध्र प्रदेश। गूगल पर सबसे अधिक सर्च किए जाने वाली महिला कौन बनी है? आंसर है टेलर स्विफ्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महिला उद्यमिता को प्रोत्साहित करने के लिए प्रगति पहल किसने शुरू किया है? आंसर है फेसबुक। ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट कोसियुस्को पर चढ़ने वाली भारतीय महिला कौन बनी है? आंसर है भावना डेहरिया। किस देश की सरकार ने हैंड सैनिटाइजर और मास्क को आवश्यक वस्तु घोषित कर दिया है? आंसर है भारत। 2020 में किसे युगांडा के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? आंसर है राजेश चपलोत। नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे नामांकित किया गया है? आंसर है ग्रेटा थनबर्ग। किस राज्य की सरकार ने सार्वजनिक स्थानों पर थूकने पर 500 रुपए का जुर्माना लगाया है? आंसर है गुजरात।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस पत्रकार को चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है आरफा खानम शेरवानी और रोहिणी मोहन। हाल ही में किसकी biography an extra life launch किया गया है? आंसर है मनोहर पर्रिकर। गोपाल रेड्डी किस राज्य के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं? आंसर है मध्य प्रदेश। पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण करने के लिए भूमि राशि पोर्टल किसने शुरू किया है? आंसर है सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। राज्यसभा सदस्य बनने वाले पहले पूर्व मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? आंसर है रंजन गोगोई। फ्रेंड्स, ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है पढ़ने का कि पहले आप पढ़ लो, फिर रिवीजन कर लो, फिर टेस्ट दे दो। तो मैं आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिच रेटिंग्स ने 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? आंसर है 5.1 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत सरकार ने 200 ml हैंड सैनिटाइजर की कीमत कितने रुपए तय की है? आंसर है 100 रुपए। विश्व विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 23 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 8 मार्च। किस खिलाड़ी को Times of India sports award 2019 में cricketer of the year award जीता है? आंसर है रोहित शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है? आंसर इसका कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस कंपनी ने हैदराबाद मेट्रो के साथ क्यूआर आधारित टिकटों के लिए समझौता किया है? आंसर है Paytm. QS world university ranking में कौन शीर्ष पर रहा है? आंसर है एमआईटी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बैंक खातों में महिलाओं का स्वामित्व बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? आंसर है 77 परसेंट। भारतीय तटरक्षक अभ्यास सारक्स 2020 कहाँ आयोजित हुआ है? आंसर है गोवा में। टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय मुक्केबाजी कौन बनी है? आंसर है पूजा रानी। ठीक है, पहली महिला होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, महिलाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन हेल्पलाइन नंबर 01126565285 का शुभारंभ किसने किया है? आंसर है डॉक्टर हर्षवर्धन। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने नंबर लिखा आपके लिए, नंबर इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा देश freedom in the world 2020 report में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है Finland. BBC world history magazine ने किसे दुनिया में सर्वकालिक सबसे महान नेता चुना है? आंसर है महाराजा रंजीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में फगली उत्सव मनाया गया है? आंसर है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने स्वयं सहायता समूह के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाया है? आंसर है ओडिशा।
सातवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? आंसर है वी प्रवीण राव। फोन पे ने यूपीआई लेन देन की सुविधा के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी करी है? आंसर है आईसीआईसीआई बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। महिलाओं के कौशल विकास के लिए डिजी पाइवोट कार्यक्रम किसने शुरू किया है? आंसर है इसका गूगल इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। डब्ल्यू ई एफ की यंग ग्लोबल लीडर्स की सूची में किसे शामिल किया गया है? आंसर इसका गौरव गुप्ता और बायजूस रविंद्रन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर आरोग्य मित्र की नियुक्ति करने की घोषणा करी है? आंसर इसका उत्तर प्रदेश। किसे world golf hall of fame में शामिल किया गया है? आंसर है टाइगर वुड्स। किस राज्य की सरकार ने उत्तरायण योजना के तहत 33 स्टेडियमों के निर्माण की घोषणा करी है? आंसर है असम। डाक विभाग ने कहाँ एक मुफ्त डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा को शुरू किया है? आंसर है कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Bharat global animal protection index में कौन से स्थान पर रहा है? आंसर है दूसरे स्थान पर। दुनिया में सबसे ज्यादा नुकसान झेलने वाले अरबपतियों में कौन शीर्ष स्थान पर है? आंसर है बार्नार्ड अर्नोल्ड। भारत का पहला जीवित पाक कला संग्रहालय को Limca book of the records में शामिल किया गया है। यह किस राज्य में स्थित है? आंसर है मणिपुर राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। केपीएमजी के 2020 वैश्विक प्रौद्योगिकी उद्योग नवाचार सर्वेक्षण में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस देश ने दुनिया की इकलौती सफेद महिला जिराफ की मृत्यु की मृत्यु हुई है? आंसर इसका केनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ऑब्जर्वर ऐप लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? आंसर है चुनाव आयोग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार किसने जीता है? आंसर है पद्मनाभन गोपालन। सैयद मुश्ताक अली अली ट्रॉफी किसने जीती है? आंसर है कर्नाटक ने। किस राज्य के पारंपरिक फूल देही त्योहार शुरू हुआ है? आंसर इसका उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला पहला देश कौन सा बना है? आंसर है फिलीपींस। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किस राज्य में किस राज्य में रोपैक्स यात्री नौका लॉन्च किया गया है? आंसर है महाराष्ट्र। किस ई कॉमर्स कंपनी ने लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एगॉन के साथ साझेदारी करी है? आंसर है Flipkart. National company law appellate tribunal के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है बंशीलाल भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय मुनाफाखोरी प्राधिकरण ने किस कंपनी पर 75 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? आंसर है पतंजलि। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आयुध निर्माण दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 18 मार्च को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सातवां वर्ल्ड सिटीज समिट का आयोजन किस शहर में हुआ है? आंसर है सिंगापुर में। Next question, international day of happiness कब मनाया गया है? आंसर है 20 मार्च को। आरबीआई ने अर्थव्यवस्था में स्थिरता बनाए रखने के लिए कितने करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है? तीस हजार। विश्व जल दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 22 मार्च को मनाया गया है। फ्रेंड्स, के बाद जो मैंने आपके लिए 10 क्वेश्चन का टेस्ट रखा है वो टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना। एच I L India ने किस बैंक के साथ मिलकर ग्राहक भुगतान पोर्टल लॉन्च किया है? आंसर है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। किस राज्य की सरकार ने पुलिस स्टेशन आगंतुक सर्वेक्षण प्रणाली शुरू किया है? आंसर है हिमाचल प्रदेश। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बना है? आंसर है भारत। किस बैंक ने कोविड 19 इमरजेंसी क्रेडिट लाइन शुरू की है? आंसर है एसबीआई। किसके द्वारा लिखी पुस्तक किसके द्वारा लिखी पुस्तक मसीहा Modi a great tale of expectations का विमोचन किया गया है? आंसर है तवलीन सिंह। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 103 क्वेश्चन करवाए, फिर 103 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। सबसे बेहतरीन तरीका था पढ़ने का कि पहले आप पढ़ लो, फिर रिवीजन कर लो, फिर टेस्ट दे दो। तो मैंने आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन हैं अगर आपको बाद में पढ़ना है, जब आपके exam आते हैं तो आपको कहीं पर लिखने की ज़रूरत नहीं है, नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पीडीएफ खरीदने की ज़रूरत है। ये सब कुछ आपके लिए कंप्लीटली फ्री है। आपको मेरे वेबसाइट पर विजिट करना है W W W dot Ravi study I Q G K dot com. यहाँ पे जाके फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हो, ठीक है। हर महीने की वीडियोस मैं डालता हूँ आपके लिए, top 50 current affair, top 100 current affairs, top 200 current affairs, ये सारी सारी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ से जाके आप पढ़ सकते हो। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप seven eight one four double three double nine double nine से भी आप जुड़ सकते हो। यहाँ पे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी सबसे पहले, ठीक है। टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G K नाम से है। नया करंट अफेयर चैनल भी लॉन्च हो चुका है, Ravi study I Q G K two point zero. यहाँ पे डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है सुबह चार बजे और बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का पीडीएफ दिया जाता है हमारे पास, ठीक है। तो इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम टेस्ट। सभी क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट करके देना है और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी ज़रूर बताना है कमेंट करके। तो फ्रेंड्स आपको टेस्ट के लिए all the best. First question है हमारा, अदनान अदनान अल जुर्फी किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। सेकंड क्वेश्चन है टेस्ट का, सुप्रीम कोर्ट ने किस सेना में महिलाओं को स्थायी कमीशन दिए जाने की मंजूरी दी है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कोरोना वायरस के लिए सेफ हैंड चैलेंज किसने शुरू किया है? फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को आप पॉज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जी ट्वेंटी लीडर समिट किस शहर में आयोजित किया जाएगा? चार ऑप्शंस हैं आपके पास, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना वायरस से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन हब किसने लॉन्च किया है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। स्वावलंबन एक्सप्रेस, स्वावलंबन एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा किसने करी है? चार ऑप्शंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कोविड 19 के कारण बिना किसी छूट के कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? चार ऑप्शंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2020 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर कमेंट करके देना है। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं टेस्ट का। किस देश ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 जीता है? फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 103 क्वेश्चन करवाए, फिर 103 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया और 10 क्वेश्चन का टेस्ट भी दे दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ अपने शेयर भी जरूर करिए ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। फिर से बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आपको इस पीडीएफ के लिए कोई पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ना ही आपको नोट्स बना के अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत है। जितनी बार भी आपने पढ़ना है आप मेरे वेबसाइट पर आओ, गूगल पे या फिर किसी भी ब्राउजर में जाकर सर्च करो W W W dot Ravi study I Q G K dot com. यहाँ से जाके फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हो। हर महीने का current affair, G K, science, maths, reasoning, English सब कुछ पढ़ सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस आपको हमारे वेबसाइट पे आना है, ठीक है। व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हो, seven eight one four double three double nine double nine number है, ठीक है फ्रेंड्स। और हमारा नया करंट अफेयर चैनल भी लॉन्च हो गया है, Ravi study I Q G K two point zero है। टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G K नाम से है। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.